तो आज बनाते हैं बेसन में दूध डाल करके एकदम से अलग यूनिक सी एकदम से महंगी वाली रेसिपी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो एक बार इस तरह से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इसे बनाने के लिए क्या करना है हमें कि यहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे और इसमें क्या करना है कि हमें लेना है बेसन। तो मैं यहाँ पर दो कप बेसन का यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह से किसी भी कप या फिर कटोरी से आप मेज़र करके बनाएँगे तो एकदम से परफेक्ट जो है बन करके तैयार होगा। तो दो कप मैंने यहाँ पर बेसन ली है और एक कप यहाँ पर मैंने ली है दूध। तो ये गर्म दूध है, लेकिन ये रूम टेम्परेचर पे ठंडा दूध है, ना ज़्यादा गर्म है, ना ही ठंडा है ये। तो इस तरह से क्या करना है कि थोड़ा थोड़ा करके इसमें जो है हमें दूध डालना है और दूध डाल करके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। एक बार में ज़्यादा दूध नहीं डालेंगे, नहीं तो क्या होगा कि ये बेसन में जो है गुठली बन सकता है, इसलिए क्या करेंगे कि थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे। तो इस तरह से मैंने पहले आधा डाली हुई थी, फिर आधा बचा हुआ इसमें जो है क्या करेंगे पूरा डाल देंगे। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर टोटल एक कप दूध का यूज़ की है। तो इस तरह से डालने के बाद जो है मिक्स करेंगे। तो अभी देख सकते हैं मिक्स करने के बाद जो है ये जो बैटर है हमारा बेसन का, अभी बहुत ही ज़्यादा ये गाढ़ा लग रहा है। तो यहाँ पर मैं फिर से क्या कर रही हूँ कि आधे कप मैं यहाँ पर दूध डालूँगी। तो पहले मैंने यहाँ पर एक कप ली हुई है, लेकिन आधा कप यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो टोटल यहाँ पर मैंने दो कप बेसन के लिए डेढ़ कप दूध का यूज़ की है। तो इस तरह से इसका जो है हमें क्या करना है कि अच्छे से इसका गाढ़ा सा बैटर बनाना है और एकदम से इसको अच्छे से फेंटेंगे। जितना अच्छे से फेंटेंगे उतना ही बढ़िया है ये, मतलब उतना ही जितना हल्का होगा ना उतना ही बढ़िया वाला टेस्ट आएगा जो हम इस रेसिपी में बनाने वाले हैं। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे। तो मैंने डेढ़ कप दूध यूज़ की है। तो इस तरह से अच्छे से देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से इसको जो है मिक्स कर ली है। इस तरह से हमें इसका गाढ़ा सा बैटर तैयार कर लेना है। तो अपने हिसाब से यहाँ पर इस तरह से बैटर को देख लेना है, ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे और ज़्यादा इसको गाढ़ा भी हमें नहीं रखना है। तो ये हमारा बैटर जो है रेडी हो चुका है। अब इसको क्या करना है कि ढक करके रख देंगे, लगभग 10 से 15 मिनट के लिए इसको ढक करके रखेंगे। अगर टाइम ज़्यादा है तो आप इसे आधे घंटे के लिए भी ढक करके रख सकते हैं। तब तक क्या करेंगे कि यहाँ पर चाशनी बना करके तैयार कर लेंगे, जिसके लिए यहाँ पर मैंने सॉस पैन ली है और इसमें एक कप का मतलब तीसरा हिस्सा तक मैंने यहाँ पर चीनी यूज़ की है और जितना चीनी मैंने ली है उतना ही यहाँ पर पानी भी लेंगे, यानी कि थ्री फोर्थ कप मैंने चीनी ली है और थ्री फोर्थ कप इसमें पानी ली है। तो इस तरह से क्या करना है कि हमें इसको अच्छे से चीनी को जो है इसको घुलाना है। इसका कोई भी तार या फिर कोई एकदम से मतलब तार नहीं बनाना है, बस ये चाशनी अच्छे से ये जो चीनी है पानी में अच्छे से घुल जाए उतना ही हमें इसको जो है पकाना है। अब देख सकते हैं चीनी अच्छे से पानी में घुल चुका है। गैस को यहाँ पर बंद कर देना है। तब तक यहाँ पर क्या करना है, अपना बेसन भी चेक कर लेंगे और इसको देख सकते हैं बेसन अच्छे से पूरा जो है इस तरह से एकदम से गाढ़ा सा और भी हो गया है। तो इसको हमें ज़्यादा पतला नहीं रखना है, अगर ज़्यादा पतला रखेंगे तो इसको पकाने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए इसको इतना ही रखना है हमें, देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने स्टोव पे क्या करी है कि पैन ले ली है और पैन में डालेंगे यहाँ पर आधा कप घी लेंगे और ज़्यादा मेल्ट वाला नहीं लेंगे, इस तरह से पूरा जो गाढ़ा घी रहता है उतना वैसे ही हमें लेना है। अगर मेल्ट करके लेंगे तो आप थोड़ा ज़्यादा घी यहाँ पर ले सकते हैं। और यहाँ पर मैंने गैस को ऑन नहीं की है और घी में ही क्या करना है कि जो हमने यहाँ पर बेसन का घोल तैयार की है, सारा बेसन का घोल जो है हमें क्या करना है कि इसमें डाल देना है। अगर गर्म घी रहेगा और इसमें अगर आप बेसन डालेंगे तो बेसन का जो है ना एकदम से पकौड़ी जैसा हो जाएगा, इसलिए इसको क्या करना है कि हमें गैस को यहाँ पर बंद रखेंगे और बेसन और घी को अच्छे से इस तरह से हमें क्या करना है कि डाल देना है। इसके बाद जो है गैस को ऑन करेंगे और इस तरह से मिक्स करते हुए एकदम से लो फ्लेम पे हमें इसको पकाना है। तेज़ आंच बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। अगर आप तेज़ आंच पे इसे पकाएंगे तो बेसन का जो है पूरा एकदम से गुठली जैसा बंध जाएगा और जो हम यहाँ पर बना रहे हैं वो अच्छे से बनेगा नहीं। इसलिए क्या करना है कि हमें एकदम से लो फ्लेम पे अच्छे से इसको जो है घी में इस बेसन को मिक्स करते हुए हमें अच्छे से पकाना है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से इसको मैंने लगातार मिक्स करते हुए पकाई है और कुछ इस तरह से ये गाढ़ा सा हो गया है, लेकिन अभी ये पका नहीं है। इसको हमें बहुत ही बढ़िया से पकाना है। जितना अच्छे से आप पकाएंगे उतना ही बढ़िया वाला टेस्ट जो है इसमें आएगा। अगर ये कच्चा रहेगा तो फिर टेस्ट बढ़िया नहीं आएगा, इसलिए इसको हमें अच्छे से लगातार मिक्स करते हुए हमें इसको पकाना है। अब यहाँ पर मैंने क्या की है कि यहाँ पर वन फोर्थ कप यहाँ पर ले लेंगे सूजी। तो मोटा वाला बारीक वाला कोई सा भी सूजी यूज़ कर सकते हैं। अगर चम्मच से देखेंगे तो तीन से चार बड़े चम्मच यहाँ पर मैं सूजी मैंने इसमें डाली है। तो इस तरह से क्या करेंगे, बेसन में अच्छे से इसको मिक्स करते हुए सूजी को हमें अच्छे से इस तरह से मिक्स करते जाना है। सूजी डालने से क्या होगा कि जो हम ये बना रहे हैं इसमें क्या होगा ना कि बहुत ही बढ़िया सा एकदम से दानेदार जो है ये बन कर के तैयार होगा। तो आप समझ पा रहे होंगे कि ये मैं यहाँ पर बेसन का क्या बना रही हूँ, आपको आइडिया तो लग ही गया होगा। तो इस तरह से क्या करना है कि हमें इसको लगातार मिक्स करते हुए अच्छे से इसको जो है हमें पकाना है। आंच को यहाँ पर मीडियम रख देंगे और इसके बाद जो है एक चम्मच यहाँ पर इलायची पाउडर डाल देंगे। इलायची पाउडर डालने के बाद जो है इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें इलायची पाउडर का बहुत ही बढ़िया वाला टेस्ट आता है, तो ज़रूर डालें इस तरह से। तो अच्छे से इसको मिक्स करते हुए हमें पकाना है और देख सकते हैं इसको हमें तब तक पकाना है जब तक कि पूरा जो है एकदम से ये जो है ना एकदम से दाना दाना जैसा हो जाएगा। तो इस तरह से इसको जो है हमें अच्छे से मिक्स करते हुए पकाना है। अभी पूरा एकदम से ये डो जैसा लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे मिक्स करेंगे कुछ इस तरह से ये भूनेगा और जितना अच्छे से भूनेंगे उतना ही बढ़िया है, बढ़िया वाला टेस्ट आएगा। तो डिपेंड करता है कि आपने बेसन को कैसे पकाई है। तो इस तरह से इसको जो है देख सकते हैं, मैंने इसको लगातार मिक्स करते हुए और कुछ इस तरह से होने तक मैंने इसको पकाई हुई है। बहुत ही बढ़िया सा इसमें से खुशबू आने लगता है।
देख सकते हैं, एकदम से भरभरा सा हो गया है, बिल्कुल भी ये गीला नहीं है। जब हमने इसको पकाना शुरू किया तब ये क्या था कि एकदम से डो के फॉर्म में हो गया था, लेकिन इसको लगातार मिक्स करते हुए कुछ इस तरह से होने तक हमें जो है इसको पका लेना है। अब यहाँ गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद जो है क्या करना है कि किसी भी प्लेट या फिर थाली जिसमें भी आपको इसको सेट करना है उसमें क्या करेंगे, इस तरह से बटर पेपर रख देंगे। अगर बटर पेपर नहीं है तो प्लेट में घी लगा दें। घी लगाने के बाद जो है इसके ऊपर इस तरह से हमने क्या की है कि यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स को काट करके इसके ऊपर इस तरह से रख देंगे। अब क्या करेंगे कि यहाँ पर हमारा प्लेट जो है रेडी हो चुका है और जो हमने यहाँ पर चाशनी बनाई हुई थी, अब क्या करना है कि इस तरह से बेसन में हमें इसको जो है डाल देंगे। यहाँ पर मैंने गैस को बंद ही रखी है, गैस मैंने यहाँ पर ऑन नहीं की है। और चाशनी डालने के बाद जो है इसको जो है क्या करना है कि हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस तरह से इस चाशनी में इस तरह से लगातार मिक्स करेंगे, देख सकते हैं। अब यहाँ पर गैस को ऑन कर देंगे और लगातार मिक्स करते हुए हमें इसको अच्छे से पकाना है। अभी लग रहा है कि ये बहुत ही गीला है, लेकिन जैसे जैसे आप इसको मिक्स करेंगे वैसे ही एकदम से सॉफ्ट सा ये जो है ना हमारा बेसन का बर्फ़ी या फिर लड्डू बना सकते हैं, जो भी आप बनाएं बहुत ही परफेक्ट बन करके तैयार होगा। तो देख सकते हैं एकदम से सॉफ्ट सा ये हो गया है, पूरा चाशनी जो है इसके अंदर में मतलब पूरा जो है ये बेसन जो है सोख कर लिया है। तो ये एकदम से परफेक्ट बन करके तैयार हो चुका है। ज़्यादा इसको पकाना नहीं है क्योंकि हमने ऑलरेडी बेसन को बहुत ही बढ़िया से पका ली है। तो इस तरह से अब क्या करना है कि यहाँ पर जो है हमें गैस को बंद कर देना है और देख सकते हैं एकदम से परफेक्ट मेजर करके बनाएंगे ना तो आपका जो मिठाई है ना एकदम से बढ़िया बन करके तैयार होगा। और जो हमने यहाँ पर प्लेट में ड्राई फ्रूट्स डाली हुई है इसके ऊपर क्या करना है कि हमें इस तरह से अपना जो हमने यहाँ पर बेसन का मिठाई बना करके तैयार की है इसके ऊपर इस तरह से सेट कर लेंगे। तो इसके ऊपर जो है इस तरह से ड्राई फ्रूट्स के ऊपर डालेंगे और अच्छे से इसको सेट करेंगे तो जो हमारा ड्राई फ्रूट्स है इसके अंदर में अच्छे से पूरा जो है सेट हो जाएगा। और इस तरह से क्या करना है कि हमें अच्छे से इसको जो है दबा करके और सेट कर लेना है। देख सकते हैं ये एकदम से परफेक्ट एकदम से सॉफ्ट सा बन करके तैयार हुआ है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से सेट कर ली है, देख सकते हैं। अब इसको क्या करना है कि दो घंटे के लिए चाहे तो बाहर रखें या फिर अगर जल्दी है तो आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं लगभग आधे घंटे के लिए। तो इस तरह से मैंने आधे घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख दी थी और देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से जो है ये सेट हो चुका है। तो इस तरह से हमें प्लेट से बाहर निकाल लेना है। बटर पेपर लगाने का एक ही फ़ायदा होता है कि बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। और इस तरह से इसका जो बटर पेपर है हमें हटाना है। देखिए कितना बढ़िया से जो ड्राई फ्रूट्स है इसके अंदर में अच्छे से चिपक गया है और बहुत ही बढ़िया वाला जो है ये हमारा बेसन का barfi mithai बन करके तैयार हुआ है, देख सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से इसको अपने मनपसंद शेप में काट सकते हैं। तो इस तरह से मैंने थोड़ा बड़ा बड़ा ही इसको काट ली है, देख सकते हैं।
तो आप एक बार मेरे इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बनाना भी बहुत आसान है। वैसे बेसन की बर्फ़ी बनाने में बहुत ही घी का यूज़ होता है, लेकिन हमने यहाँ पर सिर्फ आधे कप घी से एकदम से सॉफ्ट सा besan barfi बना करके तैयार की है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बनाना भी बहुत आसान है। बहुत ही आसान तरीके से इस मिठाई को बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देख सकते हैं एकदम से परफेक्ट लुक आ गया है, एकदम से मार्केट वाला लुक आ गया है, देख सकते हैं। वैसे मार्केट से तो कई गुना बेटर है जो हमने यहाँ पर घर में बनाई हुई है, बहुत ही आसान तरीके से। तो आप जब चाहें इस मिठाई को बना करके तैयार कर सकते हैं। तो एक बार मेरे इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करिएगा। ये मिठाई ना ही ज़्यादा मीठा है और ना ही कम है, एकदम से परफेक्ट मैंने यहाँ पर ये मीठा जो है बनाई हुई है। अगर मीठा आपको ज़्यादा पसंद है तो मैंने यहाँ पर एक कप से थोड़ा कम चीनी ली हुई थी, आप थोड़ा मतलब पूरा भर के एक कप चीनी का यूज़ कर सकते हैं तो थोड़ा ज़्यादा मीठा होगा, लेकिन इतना मीठा एकदम से परफेक्ट है, ज़रूर ट्राई करिएगा। और इस तरह से मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट जो है हमारा besan barfi बन कर के तैयार हुआ है, वो भी कम घी में। तो रेसिपी कैसी लगी कमेंट ज़रूर करिएगा, पसंद आया होगा तो लाइक और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।